आप सभी का स्वागत है। आज की इस कहानी का नाम है घमंडी पत्नी। एक बार की बात है। जॉनपूर नामक गाउं में हीरा नाम का एक गरीब मछुआरा रहा करता था। वो मछलिया पकड़ने की तलाश में एक गाउं से दूसरे गाउं जाया करता था ताकि पूरे दिन म उसके हाथ कुछ मचलियां आ सके, जिससे वह अपना और अपनी पत्नी का गुजारा कर सके, एक दिन उसकी पत्नी मीना तालाप से मटके में पानी भर कर अपनी जोपड़ी में ले आती है, मीना, अरे, आज तो मैं इतना ठक गई, इतनी दूर से तालाप से पानी जो लाना होत है, मेरी तो कमर ही तूट जाती है, काश, मेरे पास भी नौकर चाकर होते तो कितना अच्छा होता, मुझे कोई भी काम नहीं करना पड़ता, रानी की तरह राज करती हाँ, लेकिन मेरा नसीब कहाँ, इस गरीबी में तो दम घुटने लगा है मेरा, ही रा, अरे भाग्यवा आ गई तुम, मैं कबसे तुमहरी ही रह देख रहा था, देखो भाग्यवान, मैं मच्छी की तलाश में पास वाले गांव की नदी में जा रहा हूँ, तुमें तो पता ही है, अपने गांव की नदी में मच्लिया बची ही नहीं है, मच्लिया हाथ आए भी तो कैसे, मीना, अ नहीं के, मैं कहती हूँ अगर आज भी कोई मच्छी नहीं लाएना तो लोटकर मताना, हीरा, अरे, तुम भी ना भाग्यवान, समझती नहीं, कैसे समझाओं तुम्हें, मच्छीयां हाथ आएंगी तभी तो लाओंगा ना, खेर जाने दो, अच्छा, अब मैं चलता हूँ, मी बासी रोटी लेकर आती है, मीना, ये लो, ये दो रोटी लेते जाओ, वरना भूखी पेट मुझे ही कोसोगे, जाओ जाओ और हो सके तो मच्छी लेकर ही घर वापस आना, हाँ, हीरा वहां से मच्छी पकड़ने के लिए निकल जाता है, रास्ते में एक सुनसान जंगल पर जहां पर एक बुरा व्यक्ति जोर जोर से रो रहा होता है, बुरा, अरे, कई दिनों से कुछ खाया नहीं है, बहुत भूख लगी है भाया, मुझे कोई कुछ खाने को दे दो, लगता है भूख के मारे मेरे तो प्रान ही निकल जाएंगे, हीरा, अरे रे, तुम रोते चान्दी के सिक्के तो हैं, लेकिन मैं बहुत ही अभागा हूँ, मैं इन्हे खा नहीं सकता, मुझे पेट भरने के लिए रोटी चाहिए रोटी, मैं तो इतना भागा हूँ की चल फिर भी नहीं सकता हूँ, मेरी मदद करो, वरना मैं भूख से मर जाओंगा बेटा, मदद क हीरा, अच्छा अच्छा ठीक है, तुम दुखी मत हो, मेरी पत्नी ने मुझे दो रोटियां दी थी, तुम उन्हें ही खाकर अपनी भूख मिटा लो, रुको देता हूँ हाँ, अभी देता हूँ, जिसके बाद हीरा अपनी पोटली में से दो रोटी निकालता है और भिखारी को दे देता है, तभी भिखारी उन दोनों रोटी को बड़े चाव से खाता है, रोटी खाने के बाद, बूरा, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, वाकए तुम एक नेकदिल इनसान हो, ये लो, तुमने मुझे अपने हिस्से की रोटी दी, तुम ये चांदी क का सिक्का अपने पास रखो, हीरा भिखारी की यह बात सुनकर थोड़ा हैरान हो जाता है, हीरा अपना हाथ बढ़ाता है और भिखारी से वह चांदी का सिक्का ले लेता है, हीरा, ठीक है, अगर तुम कहते हो, तो मैं ये चांदी का सिक्का अपने पास रख लेता हूँ, अ कोड़ा आगे बढ़ता है और एक नदी के किनारे पहुंचता है ही रा ही उपर वाले काश में आज बिना मचली ये घर ना जाओ वरना आज भी मुझे मीना की खरी खोटी सुननी पड़ेगी क्रिपा करो उपर वाले तभी नदी में से दिव्य शक्ति बाहर आती है ही रा अरे कौन हो तुम और इस नदी में क्या कर रहे हो और तुम्हारा आधा शरीर मचली का कैसे है जलदेव दरो मतीरा मैं जलदेव हूँ इसी नदी में रहता हूँ जिस भिखारी से तुम जंगल में मिले वो मैं ही था मैं अक्सर इसी जंगल में यहां से गुजरने वाले लोगों की परीक्षा लेता हूँ, तुम एक नेकदिल इंसान हो जिसने अपने हिस्से की रोटी मुझे दे दी, बताओ, तुम्हारी क्या अच्छा है, मैं अवश्य ही पूरी करूंगा, हीरा, अरे, ये, क्या बोल रहे हैं, क्या आप सच में जल्देव हैं, मैं तो आपको देखकर ध भी ठीक से नहीं मिल पाती है, आप मुझे कोई ऐसी वस्तु दे दीजिए, जिससे मैं उसकी हर इच्छा पूरी कर सकूँ, जल्देव, अच्छा तो तुम्हारी ये इच्छा है, ठीक है हीरा, मैं तुम्हारी इच्छा अवश्य ही पूरी करूंगा, ये लो हीरा, ये एक जादूई सिक्का है, ये तुम्हारी पत्नी की हर इच्छा पूरी करेगा, लेकिन याद रहे हीरा, जब भी तुम्हारी पत्नी में किसी भी कारणवश अहनकार का भाव पैदा होगा, तो इसका दुश्परिनाम भी अवश्य ही होगा, हीरा, ठीक है, मैं आपकी कही बात का ध्यान रखूंगा, अच्छा अब मैं चलता हूँ, मेरी पत्नी मेरी राह देखती होगी, घर आने के बाद, मीना, अरे, आ गए तुम, मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी, आज कोई मचली लाए हो या नहीं, आज भी मुझे भूखा ही सोना पड़ेगा, हीरा, अर न कहते ही वहाँ पर खूब सारी मचलियां आ जाती है, ये देखकर उसकी पत्नी हिरान हो जाती है, मीना, अरे, ये क्या, इतनी सारी मचलियां, अरे, वाह वाह, लेकिन ये सब इस सिक्के के कारल हुआ है, लगता है, ये कोई जादूई सिक्का है, अरे, आखिर कहां से मिला तुम्ही ये सिक्का, बताओ मुझे हीरा अपने साथ हुई सारी घटना अपनी पतनी को बताता है मीना, क्या सच में? ये तुम्ही जल देवता ने दिया है अरे वाह वाह, हमारे तो भाग ही खुल गए अच्छा तुम एक काम करो, ये जादूई सिक्का मुझे दे दो मैं इससे अपनी हर इच्छा पूरी करूँगी, हाँ हीरा, अच्छा ठीक है भाग्यवान, रख लो अपने पास तुम्ही जो भी चाहिए होगा, तुम इस जादूई सिक्के से मांग लेना लेकिन याद रखना भाग्यवान, अपने लालच में अहनकारी न होना वरना इसका परिनाम बुरा होगा मीना, अरे, हाँ हाँ ठीक है, मैं तुम्हारी सारी बात मानूंगी बस एक बार मुझे जादूई सिक्का दे दो ना, जिसके बाद हीरा अपनी पतनी को वह सिक्का देता है, जिसे पाकर मीना बहुत खुश हो जाती है मीना, हाथ आगे करते हुए, चलो चलो जादूई सिक्के, जल्दी से मेरी इच्छा पूरी करो मुझे खुब सारा धन चाहिए, हाँ, बस आब और इस गरीबी में मुझसे नहीं रहा जाता तभी देखते ही देखते मीना के पास खुब सारे सोने और चांदी के गहने और रुपया आ जाते हैं मीना ये देख कर बहुत खुश हो जाती है मीना, अरे वाह, कितना सारा धन है, अरे वाह, वाह, सोने के गहने भी हैं, वाह, अब तो मेरे पास बहुत सारा पैसा है दूसरे दिन, मीना, अरे जादूई सिक्के, मुझे एक नौकर भी चाहिए, कूरा दिन काम करते करते मेरी तो कमर ही टूट जाती है दे दो मुझे एक नौकर, जो मेरा सारा काम करे मीना के इतना बोलते ही वहाँ एक और नौकर आ जाता है मीना उसे देखकर बहुत खुश हो जाती है नौकर, बोलिए मालकिन, मेरे लिए क्या काम है मैं कुछ ही समय में आपका सारा काम कर दूंगा मीना अरे बताऊंगी बताऊंगी इसलिए तो मैंने जादूई सिक्के से तुम्हें मानगा है हाँ मीना फटाफट नौकर को घर का सारा काम समझाती है नौकर सारा काम सुनते ही जल्दी जल्दी करने लगता है मीना शीशे में देखकर कितनी सुन्दर लग रही हूँ मैं हाँ हाँ कितने सुन्दर गहने हैं वाँ वाँ कितने अच्छे लग रहे हैं मुझ पर लगेंगी क्यों नहीं मैं हूँ भी इतनी सुन्दर अरे वाह, अब इतने सारे गहने तो मिल गए लेकिन अब चेहरे का क्या किया जाए इसमें भी थोड़ी चमक लानी पड़ेगी इस गरीबी में तो मेरा पूरा रूपी चला गया ऐसा रती हूँ, थोड़ा मेकप कर लेती हूँ उसके बाद ये सब गहने मुझ पर जंचेंगे बहुत सुंदर लगूंगी मैं, सभी गाव की औरते जलकर राख हो जाएंगी मीना, सुन, तू इधरा, ये ले और ये लेप मेरे चेहरे पे लगा दे नौकर, जी मालकिन, अभी लगा देता हूँ मीना, अरे वाह वाह, बड़ा ही आनन्दा रहा है इसके बाद तो सब जल भुनकर राख हो जाएंगी नौकर, ये लीजिये मालकिन, हो गया काम जिसके बाद मीना अपना चेहरा शीशे में देखती है जो बिलकुल लाल हो चुका है और बेहधी दरावना लग रहा होता है मीना, अरे रे, ये क्या हो गया सत्यनाथ इसका, ये क्या कर दिया इसने पूरा चेहरा खराब कर दिया इसने मेरा नौकर, अरे मालकिन, मैंने आपका कहा सारा काम कर दिया है मीना, आरे, ये देख तूने मेरे चेहरे को क्या कर दिया है मेरा चेहरा देख कितना बदसूरत लग रहा है नौकर, अरे मालकिन, आपने ही तो कहा था लेप लगाने को अब इसमें मेरा क्या दोश मालकिन मीना, अच्छा तो तू कहना चाहता है मेरी ही सारी गलती है वाह वाह, उल्टा चोर कोत्वाल को डाटे भगवान, क्या करूँ मैं इसका, आप यहां खड़े मत रह और जा तालाब से पानी लेक्या नौकर, अच्छा बालकन, जो आपकी इच्छा तभी थोड़ी देर बाद मीना गाउं के बजार की तरफ अपने सारे गहने पहन कर निकलती है मालती, अरे रे, ये क्या हुआ मीना, तेरा चेहरा तो देखो टमाटर की तरह लाल लग रहा है अरे, क्योरी मीना, आज कल टमाटर सबजी में नहीं डालती क्या मूँ पे लगाती है, दूसरी औरत, इस मीना के तो दिन ही बदल गए मालती, हाँ बिल्कुल, सही बोल रही हो दीडी, जरा इसके गहने तो देखो अरे वाह, इतने गहने, इतने तो पूरे गाउं में किसी के पास नहीं होंगे जितने ये पहन कर बैची है दूसरी औरत, अरे वाहरी मीना, आखिर कौन सी जादूई पुडिया हाथ लग गई तेरे जो इतने सारे गहने पहने है क्या सच में कोई जादूई पुडिया तो नहीं मिल गई तुझे मीना, देखो, ये सब गहने मेरे हैं समझी तुम आई बड़ी जादूई पुडिया बोलने वाली अरे, साफ साफ क्यों नहीं कहती हो मालती जलन हो रही है तुम्हें मेरे इतने सुन्दर सोने के गहने देखकर कभी देखे हैं इतने सारे गहने तुमने बड़ी आई बोलने वाली, चलो हटो मेरे रास्ते से जिसके बाद मीना बड़ी गुस्से में आगे चलती है और दोनों औरते उसे बड़ी हिरानी से देख रही होती है मालती, अरे रे, लगता है गहनों का असर मीना के सर पर चद गया है दूसरी औरत, हाँ, बहुत ही अहनकारी हो गई है खेर अब क्या ही कहा जाए मीना आगे चलती है तो उसके सामने एक बकरी का छोटा सा बच्चा आ जाता है मीना, अरे रे, हट मेरे सामने से, चल हट अब ना जाने ये बकरी का बच्चा मेरे सामने आकर क्यों खड़ा हो गया अरे जाता है या नहीं लेकिन वो बकरी का बच्चा मीना के सामने से हटता ही नहीं तभी मीना को बहुत गुसा आ जाता है और वो जोर सोर से उसको मारने लगती है मीना घर लोटकर खाए आज तो मैं बहुत थक गई हूँ इतना चल कर थोड़ा आराम कर लेती हूँ नोकर जी मालकिन बताए मेरे लिए क्या काम है मीना कहा मर गया था तू हाँ दिखता नहीं कि ठक गई हूँ मैं चल मेरे पाउं दबा और ज़रा अच्छी से दबाना कोई भी काम ठीक से नहीं करता तभी मीना का नौकर उसके पाउं दबाने लगता है और देखते ही देखते मीना सोजाती है थोड़ी देर बाद जब मीना की आँख कुलती है तो देखती है उसका नौकर वहाँ पर नहीं होता है मीना ये मेरा नौकर कहां चला गया मेरी जरा सी आँख क्या लग देई नजाने कहां चला गया काम चोर कहीं का नजाने सिक्के ने मुझे कैसा नौ कर दिया है तभी मीना अपने बैट से उठती है और उसकी नजर शीशी पर पड़ती है मीना अपना चहरा देखकर दर जाती है अब मीना के चहरे पर बकरी का चहरा आ जाता है जो देखने में बहुत दरावना लग रहा होता है और मीना के सारे सोने चांदी के गहने भी गयब हो जाते है तभी वहाँ पर हीरा आता है और मीना का ये रूप देखकर हैरान हो जाता है हीरा, अरे रे भाग्यवान, ये क्या हुआ, और तुम्हारा चहरा एक बकरी के चहरे में कैसे बदल गया मीना, ये क्या हो गया जी, मेरा चहरा बकरी का कैसे बन गया पर ये क्या, मेरे सारे सोने के गहने भी कहां गायब हो गये ये क्या हो गया? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा. ये सब मेरे साथ हो क्या रहा है? हीरा, अरे, कहीं जल्देव का कहा सच तो नहीं हो गया. अरे भाग्यवान, हमें जल्देव के पास जाना होगा. चलो अब, देर हो गई तो लेने के देने पर जाएंगे. अब क्या हुआ हीरा, क्यूं याद किया, बताओ हमें, हीरा, प्रणाम जल्देव, ये देखिए मेरी पत्नी को क्या हो गया है, इसका चेहरा तो बकरी का बन गया है, देखिए कितना दरावना लग रहा है, अब हम क्या करेंगे जल्देव, जल्देव, हीरा, ये जो कुछ भी तुम्हारी पत्नी ने एक बक्री के बच्चे को बिना बाद के बहुत मारा। उस मासूम जानवर का कोई दोश नहीं था। तुम्हारी पत्नी ने ये अपने अहनकार के कारण किया। जिसके फलस्वरूप ही तुम्हारी पत्नी की ये दशा हुई है। मैंने तुम्हें पहले को ये श्राप दिया है जिससे बचने का कोई उपाय नहीं है हीरा, अब तुम्हारी पत्नी को इसी जानवर के आधे रूप में रहना होगा तब ही मीना जोर जोर से रोने लगती है, मीना रोते हुए ये मैंने क्या कर दिया, मेरी इस दशा की मैं ही दोशी हूँ अपने अहनकार वश्व में अपना ही सर्वनाश कर बैठी, मुझे उसके साथ ये सब नहीं करना चाहिए था इस कहानी से आपने क्या सीखा नीचे कॉमेंट में हमें जरूर बताएं